हेलो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप आई होग कि आप सब सही होगे दोस्तों आज मैं आपको बताओंगा कि अपना Facebook अकाउट डिलीट कैसे करें तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मुबाइल स्क्रिन पर आ जाएना है वाइल स्क्रिन में आने के बाद आपको अपना Facebook एकाउंट ओपेंड करना, Facebook ऐप ओपेंड करना, जैसे आप देख सकते हैं, Facebook ओपेंड हो चुका है, तो आपको यहाँ पर यह थ्री डोट दिख रहे हैं नहीं, यहाँ पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है, तो दूफ्तों जै जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपके सामने कुछ ऐसा खुल के आएगा आपके सामने कुछ ऐसी डेटेल आएगी तो जैसे ही आपको सबसे पहले सबसे उपर जो यह अब है कि मेटा एकाउन जेनकर है इसमें से जो पर्सणा डेटेल देख रहे हैं इसमें आपको क्लिक करना तो जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा खुल के आएगा जिसमें आपके मुबाइल नंबर और डेट बड़ इस सारी इंपरमेसन दिखेंगे तो इसमें आपको यहां पर एक option दिख रहा है account ownership and control यह तो इसमें आपको click करना है तो जैसे यह आपके सामने कुछ ऐसा खुल के आएगा जिसमें लिखा रहेगा deactivation or deletion तो दो तो जो सबसे नीचे है deactivation or deletion इसमें आपको click करना है जैसे ही आप इसमें click करेंगे तो आपके सामने आपकी ID खुल के आजाएगे तो जैसे आपकी ID खुल के आजाएगे आप देख पाएंगे कि आपका जो नाम है वो देखेगा और Facebook account देखेगा तो आपको इ अब इसमें delete account करेंगे जैसे आप इसमें delete account करेंगे थोड़ा सा टाइम लेगा और आप से पर्मिशन पूछेगा कि आप क्यों delete करना चाहते हूं तो मैं I have a privacy concern में delete करना चाहता हूं इसमें आपको click कर देना है और continue में click कर देना है आप से कुस ये permission पूछेगा आपको इला युझ आपको पूछ इस तरह से आपके ये पासवर्ड क्योंच है जो आपका फेश mencion तो आपको अपना पासवर्ड डाल देना है और जैसे ही आपना पासवर्ड डालेंगे तो यह आपका एकांट डिलेट हो जाएगा तो दोस्तों जैसे ही आप मैं आपने देखा मैंने पासुलेट डाला और आप से एक बार और कंफर्म करने के लिए पूछेगा आपने कंफर्म कर दिया आप से और हैं कि आप डिलेट करना चाहते हैं तो आप इसको डिलेट कर दीजिए दोस्तों आप जै स्क्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बात